मिसमें जाहरमान रहीम इंसिलरेशन ओफ म्यूसिपल सॉलिड वेस्ट आप लोग जो घरों में महलों में जो शेहरों में पूरा किर्केट कठे करते हैं उसको बहुते हैं म्यूसिपल वेस्ट ज़र डिंजरस नहीं होता उस म्यूसिपल वेस्ट को हम बर्न करते हैं at 900 to 1000 degree centigrade उसके बहुत सरे फाइदे भी है कि जो इंसिलरेटर होता है जो बंगर होता है उसके अंदर कंबस्टीबल मेटीरियल सारे कंबस्टों के एशिज़ बना देते हैं और जो नौन कंबस्टीबल होते हैं वो एसच रहते हैं इससे as you spoke जो residue होते हैं उसे हम dispose off कर देते और overall जो अब volume बचा होता है जो weight बचा होता है that is reduce up to 2 3rd मतब 2 तहाई हिसा सिरोफ रहता है बाकि हम सारा dispose off कर चुके होते और इसकुछ काले लगाना आब remedy दे एक असान काम होता है और पेपर, प्लास्टिक या वुडू that is used to produce fuel और सबसे अच्छा फ्यूल बनता है प्लास्टिक का व्योंकि इसके अदर बड़े compactness होती है बड़े energy होती है तो जब इसको तोड़ेंगे तो इससे ज़दा energy वाले kilo calorie वाले molecule जो होगे वो release होंगे और इससे ओवराल ज़दा energy produce हो और heat is used to produce steam and that steam is used by turbines to run और इसके लावा हम लोग Amcat 2015 में लिख रहे हैं एक question है होगे यह burning of which one consumed as useful industrial waste metals, grass, paper इससे कम energy निकलती है और metals तो combustion ही होती है तो सबसे हचा का मस्धिर होगी plastics की और इससे ज्यादा energy